हाई दोस्तों आप देख रहे हैं गुरुजी व्लोग और आज हम बात करने वाले हैं टॉप 10 बाइक फॉर लॉंग राइड दोस्तों जब यब लॉंग राइड का प्लान करने होते हैं तो वहाँ पर आपको मिलता है मल्टिपल रोड कंडिशन और वैदर कंडिशन भी दोस् तो वो सारी चीजे मैं इस वीडियो बताने वाला हूँ वैसे तो आपको मालूम है कि किसी भी बाइक पे आप जो है लॉंग राइड कर सकते हैं बट हाँ जहां बात आती है comfort, power, performance, features पे तो options बहुत यहाँ कम है तो वही option इस वीडियो में देखने वाले हैं तो make sure इस वीड इस वीडियो बहुत ही अच्छा मॉडल अगर इसके पावर के बात करें तो 220cc का इंजन आता है जो 19bhp के पावर प्रड्यूस करता है 40 kmpl का मालेज होता है जो की 40 लेटर के टैंक सा आपको मिलती है और इसका जो वेड हो ही बहुत हलका होता है 155 kg की गाड़ी होती है जिसे कि small height people या फिर जो women short height होती है उनके लिए बहुत ही comfortable होता है अभी भी बहुत लोग उसको यूश करते है जिसका model है जो उसका controlling है वो बहुत ही अच्छा grip पनता है इसलिए मैंस वो 10 नमबर पर रखा हुआ है तो दूस्तो 9 नमबर पर है hero का Xpulse 200cc model अभी आपको ये hilly area से ब ready-to-go model है and off-road on-road condition पर अच्छा gripping देता है suspension भी इबन फ्रेंट बहुत ही अच्छा बहुत करता है और पावर जो प्रडूस कर रहा है वो 18.1 bhp का पावर प्रडूस करता है 28cc का engine है 154 kg की गाड़ी है sitting height थोड़ा सा लंबा लंबे लोगों के लिए सही है short लोगों के लिए मैं recommend बिल्कुल नहीं करूँगा because इसकी sitting height 823 mm का है तो it means आपके अगर height 5.8-5.9 है तो आप इसको इसको इसलिए rate करते हैं उससे कम में आपको फोड़ाम होसता है इसको जो माय लग जा है वो 40 kmp के मिल रहा है 13 लीटर का tank मिल रहा है आपको ठीक है मतलब 40 km पिल अगर और न इंच है वेरियेशन में दूस्तों नमबर 8 पे है महिंद्रा का मोजो मोजो 300 दूस्तों यह बीए 6 में जल्दी ही मॉडल ने वाला है वैसे तो महिंद्रा को मोजो है वो अंडरेटेटेट है बट यह नहीं हो कि अंडर पावर भी है दोस्तों पावर बहुत ही अच्छा है 26 में जब आने वाला है तो जो सिंगल सिरिंडर लिक्विट कूल एसाई पो स्ट्रोक 249.72 सिसी गांगे आने वाला है 25.35 बहुत करेगा 25.96 अनम का जो है वो टॉक मिलने वाला है 6-speed gear के साथ में प्राइजिंग जो है टोटली क्लेर नहीं है बट दोस्तों मॉडल जो है हिंद्रा की अभी जो मार्केटिंग है न उसके वज़े से थोड़ा सा यह जो है जो है अंदर रेटेट हो रहा है अधर्वाइस मॉडल में कोई कमी नहीं है मैंने ले ले लिदाग ट्रिप में कुछ मोजो देखे हुए है जिनका अच्छा प्रफॉम्स भी है तो दोस्तों इसलिए मैंने डखा है इसको नमबर 8 पर पर आता है KTM Duke 200 प्लस मॉडल जितने भी है 253 90 मॉडल यह सभी मॉडल जो होते हैं बहुत जादा यूज किया आते हैं टूरिंग ट्रिपिंग पे इवन ले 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 दाग में आपको बहुत जाद देखने को मिलेंगे विको इसक पर आसा कम मिला था 10 लिटर के आसपास का वो टाइंग मिलता है मालेज भी अच्छी नहीं है जो 200 सिसी और 35 के मपेल का उस कंपनी क्लेम करती है बर 32 के आसपास एवरेज देती है वही 390 जो है आपको 24 25 के आसपास ही मालेज आवरेज देती है वेट जो है लाइठ है अब देखते हैं कि प्राइज बहुत जादा है बट यह टूरिंग ट्रिपिंग के लिए 7 नंबर पे परफेक्ट तो 6 नंबर पे है के टीम 390 एडवेंचर मॉडल यह मॉडल जो है फुली लोड़ेड किसी भी रोड कंडिशन में लॉंग राइड हो शॉर्ट राइड हो कि इसी भी बैदर कंडिशन में आप इसको एजली राइड कर सकते हैं दोस्तों 373 का इंजन आता है 43.3 बीच पी का इसमें पावर प्रडूस करता है दोस्तों इसका जो प्राइजिंग है वो 2.98 लैक्स के आसपास में है दोस्तों इसमें को और मॉडल आने वाला है जल्दी ल बादाती है वहां पावर प्रफॉर्मेंस साफ दिखता है लगी फाइड नूमर पर आता है जाओ 42 मॉडल एंड जो स्टाडर मॉडल है जावा का एंड यह दोनों ही मॉडल जो है एक्टली परपस टूरिंग बाइक टाइप पनाया गया है इनको एनकी सिटिंग हाइड बह जो एक्टल आता है वो 32-34 के असपास ही इसका मैलेज आ रहा है और गाड़ी नॉर्मल वेट है मतलब ना हैवी है ना लाइट है 170 जी के असपास की इसका है और जो डूल चैनल लेट पड़ रहा है 1.90 लैक्स के असपास में रेट आ रहा है और सिटिंग हाइड अगें जो म उसको राइट करने में थोड़ा प्रॉडम हो रहा है और ड्राउं क्लिर्स इस गूड फीचर इस गूड जो आपको लिक्विड कूल एंजिन मिल रहा है वो भी अच्छा है बट बिल्ट कॉलिटी को लेके अभी भी बहुत सारे कोश्चन और फिंगर पॉइंटिंग इस यह मौडल जो है वो फिफ्त नमबर पे है दोस्तों फॉर्थ नमबर पे है रॉयल इंटी की क्लासिक थिर्विप्टी और फइन फ्यूड डिसी मॉडल एंज दोनों मौडल सबसे जादा यूज जाने वाले मौडल है जो की यूज के जाते हैं लटतार्ट टूरिंग और ट आफ दोर प्रोड़ा यहां थोड़े से प्रोड़े कोंस के वाइस से ही पीछ आता है है थोड़ा सा इसका जो प्रफॉर्मेंस आए वो डाउन है दूज अधा है डू अक्सिजग लिए अगरे हैं तो फ्री थोड़े शीक्वार्ट की बात कि जा था था इन जन होता है 90.1 भी अब आउर प्रिडूस करता है, हैवी गाड़ी है, 195 kg गाड़ी आती है, and pricing rate की बात की जाए, तो pricing rate बहुत लंबा आए, actually अब 350cc और 50cc दोनों की बात कर रहे हैं, तो 190 गाड़ी से स्टार्ट होता है, और 2.5 lakhs तक ये model के जो rates है, वो vary करते हैं, sitting height 800RM की होती है, जो fuel carrying capacity है, वो आती है, इसके अंदर 13.5 की है, जो mileage कर जाती है, hilly areas में अगर बात करूं, तो 30 plus तो आपको easily मिली जाता है, आप normally ride करो, और अच्छे tuning के साथ करते हैं, और आपके riding simple है, तो आपको अच्छे average मिली ही जाती है, and और भी बहुत सारी चीजे हैं, जो इसके अंदर है, जैसे आपको इसमें बहुत सारी accessories मिल जाती है, जो cheap price में, सस्ते price में आपको मिल जाती है, जो टूरिंग के लिए बहुत important है, इसलिए ये ये जो है, वोर्थ नंबर पे हैं, तो तो 30 नंबर पे आता है, बजाज डॉमिनार 400cc मॉडल, अब ही बहुत सारे जो राइडर्स हैं, वो स्विच कर रहे हैं डॉमिनार के ओपर, इसकी जो reliability, performance जो आ रही है, हाईवे पे, टूरिंग पे, हाई अल्टूरिट पे, वो बहुत है रही है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लोगों का response भी आ रहा है, अगर पाउर की बात की जाए, तो 370, 3cc का इसके इंदर इंजन आता है, जो 39.4 बहुत का पाउर प्रिटूस करता है, गाड़ी है, मतलब मीडियन है भी है, मालेज एक्चल में कम है, 30 के आसपास जो average बोला जा रहा है, बट इसका actual average है, वो 27, 28 के आसपास ही मिलता है, sitting position इस normal को भी, मतलब जिनकी height 5.6, 5.7, 5.8 है, वो easily इस काड़ी को ride कर सकते हैं, pickup, performance, features, यह सारे words जो है, इस model को dedicate की जाते हैं, बट फिर भी अभी भी थोड़ी चीज़े हैं, जो इसमें improvement होनी चाहिए, इसी वज़े से मैंने इस model को रखाया तीसरे पर, तो second number पर है Royal Enfield का Interceptor 650 CC model, यह totally deserving model है, because riders को बहुँ जादा पसंदा रहा है, इसका power, pickup, performance, suspension, comfort, यह features जो है, वो Royal Enfield riders को, और इसके riders, दिन बढ़ दिन बढ़ते जा रहे हैं, because of 3 lakhs के अंदर में, पहला यह model है, जो parallel to an engine, और इतना refined engine जो है, वो riders को दे रहा हैं, लेले दाक के roots पे, best performance दे रहे हैं, suspension के साथ में, और बात की जाए अगर power की, तो 648 CC का इसका engine है, जो 47 bhp का power produce करता है, 202 kg का इसका weight है, weight थोड़ा heavy है, and on road price के अगर बात की जाए, तो 3 lakhs से इसका model जो है, वो start हो जाता है, और इसमें 3 variants आते हैं, वो 10-12 जार के gap में, आपको मिल जाते हैं, अगर sitting height की बात की बात की जाए, 804 mm का sitting height है, जो कि अगर आपकी height 5.7 या 5.8 है, तो आप easily comfortly इसको ride कर सकते हैं, लंबे हैं तो ride easily कर लेंगे, short में थोड़ा सा comfort problem हो रहा है, और अगर बात की जाए कि tank की, तो tank जो है, वो 13.7 liters का है, जो कि बहुत कम है, इसके जादा होना चाहिए था, क्योंकि इस परपस से गाड़ी बनाएगे, टूरिंग, ट्रिपिंग के, तो इसके आप से ज़्यादा होना चाहिए था, और आवरेज जो है, वो 27 के आसपास आपको नॉर्मली मिल जाती है, और ये फुल डिजर्विंग मॉडल है, दोस्तो नॉर्ट पर एक्चलिए टाय है, रॉयल इंफ्रील का थंडर वर्ड जो है, वो भी नॉर्ट प्लेस पर याता है, बिकोज ये एकदम हाईवे परपस बाइक है, दोस्तों में 20 लिर का टैंक साता है, सिटिंग पोसिचिन बहुत जहाँ कमपरेबल है, बहुत ज़्यादा पसंद किया जाने वाला मॉडल है, जो लेलदाग ट्रिप पे टूरिंग पे यूज़ किया जाता है, और ये परपस पाएक है, एक्चलिए टूरिंग ट्रिपिंग और इसकी जो एसदरीज होते हैं, वो भी इस दिर सबनाए जाते हैं, कि आपके टूरिंग ट्रिपिंग को बहुत ज़्यादा कमफर्ट दे सकें, और ये रेडी टू गो, मतलब किसी भी रोड कंडिशन पे आप इसको जम करवा दीजे, कुदा दीजे, ये आपको पूरा खड़े उतरेगी, बीच में कुछ इशूस थे इसके, बट वो बहुत सारी चीजें, जो नए मॉडल्स हैं, उसमें सलूशन प्रोवाइड कर दिया गया है, रोयल इंट्री के तरफ से, ये मॉडल जो है, सस्ता, अच्छा, और टिकाओ टाइब का मॉडल है, जो आपको लेले दाग ट्रिप के लिए हेल्प करेगा, 800 mm का है, और जो टैंक कैपसिटी है, 15 लेटर के आसपास के आपको मिलती है, आपको नॉर्मल जो आवरेज है, वो 30 के आसपास ये अराम से दे देता है, जो 411cc का एंजन है, वो आपको आपको नॉर्मली, जो बागी गाड़ियों में देखने हो मिलता है, कि 25, 26, 27 का से मिलता है, अराम से 30 के आसपास आपको आवरेज दे दे देता है, और बहुत सारी छोटे मोटे ऐसे फीचर्स हैं, जो आपकी राइड को एक्चल में करते हैं, ये परपस बाएगा, आप इसमें जो गाड़ देखेंगे, जो इसमें S-series की जगा देखेंगे, वो सारी चीज़ें इसको explain करते हैं, कि ये model लद्दाख, हिमालेन, टूरिंग, ट्रिपिंग के लिए ही बना हुआ है, तो दोस्तों, I hope सारी डिडिल आपको clear हो चुकी होगी, कैसे लगी आपको वीडियो, जरू मुझे बताईएगा, और आप अगर sequence को आगे भी चकरना हाते हैं, तो जरू कमेंट सेक्शन बताएगा, आपको क्या best pick-up है, आपको कौन सा model है, कमेंट सेक्शन में जरू बताईएगा, ताकि as the situation जो है, मुझे help कर सकें, दोस्तों ख्याल रखें, ध्यान रखें, और देखते रहे हैं, गुरुजीत व्लॉग, ऐसी बहुत सारी इंफर्म विवाप के लिए आते रहेंगे, बाई! झाल